Hello students, welcome to SSC T point. हम सब प्रॉफिट लॉस पे क्वेश्चंस कर रहे थे। आइए देखते हैं ये क्वेश्चन। इसमें आपको दे रखा है in what ratio milk and water be mix so that after selling the mixture at CP profit आपको कितना हो रहा है, 20% का। देखिए इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है मिल्क और वाटर को आप किस रेशियो में मिक्स करते हैं सो that जब आप मिक्सचर को किस पे सेल कर रहे हैं, कॉस्ट प्राइस पे सेल कर रहे हैं, जितने का आपने लिया उतने पे ही सेल कर रहे हैं, भी आपको क्या हो रहा है, 20% का प्रॉफिट। तो आप देख सकते हैं प्रैक्टिकली तो ये पॉसिबल नहीं है अगर आप कुछ मिक्सिंग ना करें तो। सपोज मान लीजिए, मान लीजिए आपने 100 केजी आपने मिल्क परचेज किया 100 रुपीज में, ओके, और आप जब सेल कर रहे हैं तो आप क्लेम कर रहे हैं कि आपने मिल्क को जितने का लिया था उतने में ही सेल किया, आपने कॉस्ट प्राइस पे सेल कर दिया। तो आपने मिल्क जो सेल किया 100 रुपीज में सेल कर दिया और आपको 20% का स्टिल प्रॉफिट हो रहा है। आपको अगर 20% का प्रॉफिट हो रहा है, देखिए तो ये प्रॉफिट क्यों हो रहा है आपको? अगर आप प्योर मिल्क ही सेल कर रहे हैं, 100 केजी मिल्क आपने परचेज किया 100 में, अगर 100 केजी मिल्क आप 100 में सेल कर देते तो आपको ना तो प्रॉफिट होता ना लॉस होता। और क्योंकि आपको प्रॉफिट हो रहा है तो कहीं ना कहीं आप मिल्क में कुछ ना कुछ मिक्स कर रहे हैं, और इस केस में, इस केस में आप वाटर है, दूसरा, दूसरा इंग्रेडिएंट वाटर है, तो इस केस में आप मिल्क के साथ वाटर मिक्स कर रहे हैं। देखिए प्रॉफिट कितना है आपके पास, 20% प्रॉफिट है। जितना आपको प्रॉफिट हो रहा है उतना क्वांटिटी अगर आप वाटर मिक्स कर देते हैं मिल्क में, उतना ही अगर आप वाटर मिक्स कर देते हैं, उतना ही वाटर अगर मिक्स कर देते हैं तो यही आ जाता है आपके पास मिल्क और वाटर का रेशियो। देखिए इस केस में सेल करते समय आपने किया क्या, 20 केजी आपने वाटर मिक्स कर दिया और मिल्क कितना दिया आपने, 80 केजी, और आप शो कर रहे हैं कि आपने मिक्सचर, मिक्सचर का टोटल वेट कितना हुआ, 100 केजी, और आप क्लेम कर रहे हैं, आप दिखा रहे हैं कि हमने मिक्सचर को कॉस्ट जितने का लिया उतने का ही सेल किया, लेकिन वाइल सेलिंग आप क्वांटिटी कितना दे रहे हैं मिल्क का, मिल्क की क्वांटिटी आप दे रहे हैं कितना, 80 केजी ओनली। वाइल परचेजिंग आपके पास मिल्क कितना था, 100 केजी, और 20 केजी क्या दे रहे हैं आप, वाटर, वाटर, वाटर दे रहे हैं, और वाटर का कॉस्ट क्या है, water is available free of cost. तो इस वजह से आपको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चंस में हम करते क्या हैं, जितना भी आपको प्रॉफिट परसेंट दिया होता है उतना ही वाटर एज्यूम कर लीजिए, वाटर की क्वांटिटी उतना ही।
ट्वेंटी, बाकी मिल्क को आप हंड्रेड एज्यूम करेंगे। ओके, तो यही आपका रेशियो आ जाएगा मिल्क और वाटर का। देखिए ये कब वैलिड है, जब ओनली when, जब आप मिक्सचर को कॉस्ट प्राइस पे सेल कर रहे हैं तभी ये वैलिड है। अगर सपोज आपको क्वेश्चन में दिया रहे you are selling the mixture at ten percent loss, उसके बाद भी आपको ट्वेंटी परसेंट का गेन हो रहा है, तो ये वैलिड नहीं है, तब इसको ऐसे नहीं करेंगे। ठीक है, तो जब भी आपको क्वेश्चन में दिया रहे मिक्सचर को आप कॉस्ट प्राइस पे सेल कर रहे हैं और आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो इस केस में जो भी प्रॉफिट परसेंटेज होगा, जो भी प्रॉफिट परसेंटेज होगा उसके इक्वल आप वाटर एज्यूम कर लीजिए, मिल्क को हंड्रेड एज्यूम कर लीजिए, यही रेशियो आ जाएगा मिल्क और वाटर का। या फिर, या फिर आप क्या कर सकते हैं, इससे भी शॉर्ट में प्रॉफिट परसेंटेज आपको कितना दे रखा है, ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन कितना होता है, वन इज टू फाइव। तो इस केस में जो फाइव यूनिट है ये आपका क्या होगा, फाइव यूनिट आपका मिल्क हो जाएगा and one unit will be your water. यहां से अगर आप रेशियो पूछा जाता है आपसे मिल्क और वाटर का तो five is to one. So your right answer would be B option. Milk और वाटर का रेशियो पूछा है तो five is to one. Next question देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है in what ratio milk and water should be mixed so that on selling the mixture at cost price profit is sixteen two by three percent. अब देखिए sixteen two by three percent का फ्रैक्शन कितना होता है, वन बाय सिक्स। अगर आपका मिल्क सिक्स यूनिट है तो वाटर कितना होगा, वाटर आपका वन यूनिट हो जाएगा। यही रेशियो आ जाएगा मिल्क और वाटर का सिक्स इज टू वन, जो कि डी ऑप्शन है। ओके, जितना भी आपको प्रॉफिट परसेंटेज दे रखा है, प्रॉफिट परसेंटेज में जो भी न्यूमरेटर होगा वही आपका वाटर होगा और डिनोमिनेटर जो होगा वो पूरा आप मिल्क ले लेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें आपको दे रखा है water is added to alcohol so that, so that after selling the mixture at cost price. इसमें भी मिक्सचर को आप किस पे बेच रहे हैं, कॉस्ट प्राइस पे। प्रॉफिट इज ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब ये जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है इसका फ्रैक्शन क्या होता है, वन बाय फोर। ठीक है, आप क्या मिक्स कर रहे हैं, water is added to alcohol, तो ये वन यूनिट क्या हो जाएगा आपका वाटर, ओके, और फोर यूनिट आपका क्या आ जाएगा, अल्कोहल। और आपसे पूछा क्या है, find percentage of water in the mixture. Water का मिक्सचर में कितना परसेंटेज है। देखिए अगर आपसे बोला जाता कि अल्कोहल और वाटर का रेशियो बताइए तो फोर इज टू वन होता। वाटर मिक्सचर में कितना है तो मिक्सचर टोटल कितना आ जाएगा, देखिए फोर पार्ट अगर आपका अल्कोहल है, वन पार्ट अगर आपका वाटर है, तो मिक्सचर कितना होगा, फाइव पार्ट्स।
और वाटर का मिक्सचर में कितना परसेंटेज है, तो आप क्या बोलेंगे, one by five into hundred, कितना आ जाएगा, twenty percent. Okay, so water का परसेंटेज मिक्सचर में कितना है, twenty percentage. So your right answer is B option, twenty percentage. Okay, let's move on to the next question. देखिए इसमें आपको दे रखा है a milkman adds water in milk such that on selling the mixture at ten percent loss also he gains twenty percent. इस केस में वो मिक्सचर को, मिक्सचर को कॉस्ट प्राइस पे सेल नहीं कर रहा, कितने पे सेल कर रहा है, टेन परसेंट लॉस पे भी उसको ट्वेंटी परसेंट का गेन होता है। और आपसे पूछा क्या है, water is what percent of milk in the mixture. ठीक है, मिल्क का कितना परसेंट है वाटर, वाटर और मिक्सचर का नहीं पूछा, वाटर मिल्क का कितना परसेंट है। इस केस में आपको दे रखा है जैसे कि मिक्सचर को टेन परसेंट लॉस पे सेल कर रहा है, तो अगर मान लीजिए टेन परसेंट लॉस हुआ, मैं मान लेता हूँ, एज्यूम कर लेता हूँ, सपोज मिक्सचर को वो नाइन्टी रुपीज में अगर सेल कर रहा है तब भी उसको ट्वेंटी परसेंट का गेन होगा। तो ये जो नाइन्टी रुपीज है किसके इक्वल होगा, वन ट्वेंटी परसेंट ऑफ सीपी, इसके इक्वल होगा। ठीक है, वन ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन कितना होता है, वन ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन होता है six by five times CP and that's equal to rupees ninety. Okay, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, सिक्स से काट दीजिए फिफ्टीन, जो आपका मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस होगा that is coming out to be rupees seventy five. Mixture का जो कॉस्ट प्राइस आ रहा है आपके पास कितना आ रहा है, सेवेंटी फाइव रुपीज। और आपने परचेज कितने का किया था, प्योर मिल्क हंड्रेड रुपीज का। एलिगेशन लगा लेते हैं, देखिए सबसे अच्छा रहेगा। हंड्रेड, हंड्रेड का आपने क्या परचेज किया था, मिल्क। इसमें आप क्या ऐड कर रहे हैं, you are adding water in it. Water, water free of cost available है, तो वाटर का, वाटर के लिए क्या लिखूँगा मैं, प्राइस जीरो। ओके, और जब आपने मिक्स किया दोनों को, कितने मिक्सचर का प्राइस कितना आया, सेवेंटी फाइव। अब एलिगेशन लगा लीजिए, देखिए हंड्रेड माइनस सेवेंटी फाइव कितना आएगा, twenty five. Seventy five minus zero seventy five, twenty five से काट दीजिए, ट्वेंटी फाइव बीजा ट्वेंटी फाइव वन जा, तो रेशियो कितना आ गया, थ्री इज टू वन। ठीक है, ये क्या आया मिल्क, ये क्या आया वाटर। तो आपसे पूछा क्या है, water is what percent of milk in the mixture. तो वाटर अगर वन है तो मिल्क कितना आ रहा है आपका, थ्री, कितना परसेंट हो जाएगा, thirty three one by three percentage. So right answer is B option, thirty three one by three percentage. Water milk में thirty three one by three percent available है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन जिसमें कि आपको मिक्सचर को कॉस्ट प्राइस पे ना सेल करके कुछ परसेंट लॉस या गेन पे सेल किया, तो ऐसे क्वेश्चंस में आप डायरेक्टली वो नहीं कर सकते, मिल्क को हंड्रेड अज्यूम आप नहीं कर सकते। ठीक है, let's move on to some other question.
देखिए इसमें आपको क्या दे रखा है, A shopkeeper has 50 kg rice, okay, some part of rice is sold at 8% profit and remaining part is sold at 18% profit. एक शॉपकीपर के पास कुछ राइस है, मान लीजिए, मान लीजिए 100 केजी राइस, उसमें से 100 में से सपोज एज्यूम कर लेता हूं कि 40 केजी राइस उसने 8% प्रॉफिट पे बेच दिया, बाकी जो बचा उसने 18% प्रॉफिट पे बेच दिया, ठीक है। और, और क्या दे रखा है फर्दर आपको, he gains 14% on the whole, okay. Find क्या करना है, find quantity of rice which is sold at 18% profit. तो इसमें भी मैं एलिगेशन लगा सकता हूं। देखिए आपके पास दो टाइप के राइस है, ठीक है। फर्स्ट टाइप का राइस बेचने पे आपको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, देखिए यहाँ पे प्रॉफिट है, यहाँ पे प्रॉफिट है, ये क्या है, ओवरऑल प्रॉफिट। तो प्रॉफिट पे मैं एलिगेशन लगा सकता हूँ, तीनों क्वांटिटी सेम है। First type of profit sell कर, sorry, first type of rice sell करने पे आपको कितने परसेंट का प्रॉफिट होता है, 8% का। और जब बाकी जो बचा राइस, बाकी जो राइस बचा उसको सेल करने पे आपको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, 18% का, ठीक है। और ओवरऑल आपको क्या दे रखा है, ओवरऑल आपको 14% का प्रॉफिट हो रहा है। और आपसे पूछा क्या है, find the quantity of rice which was sold at 18% profit. इसको एलिगेशन से कर लेते हैं। देखिए 18 माइनस 14 4 आ गया, 14 माइनस 8 6 आ गया, ओके। तो फर्स्ट जो दो पार्ट थे राइस के, फर्स्ट और सेकंड पार्ट का रेशियो कितने का आ जाएगा, टू इस टू थ्री। इसको अगर सिंप्लीफाई कर लीजिए तो टू इस टू थ्री का रेशियो आ गया। और क्वेश्चन में क्या दे रखा है आपको, राइस आपके पास टोटल कितना है, 50 केजी राइस है। यहाँ से कितना आ रहा है, टू इस टू थ्री का रेशियो आ रहा है। अगर मैं एज्यूम करता हूँ 5 यूनिट्स, 5 यूनिट्स की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 50 केजी। और आपसे पूछा क्या है, 18% प्रॉफिट पे जो आपने राइस बेचा उसकी क्वांटिटी कितनी थी, उसकी क्वांटिटी कितनी दिख रही है यहाँ पे, 3 यूनिट। तो 3 यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, 5 टेन जा 50, 3 यूनिट्स की वैल्यू आपके पास आ जाएगी rupees, sorry thirty K G, thirty K G. Okay, so your right answer would be C option 30 KG. Okay, देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा था, आपके पास सपोज कुछ राइस है, उसमें से, उसमें से, उसमें से मान लीजिए कुछ अमाउंट आपने 8% प्रॉफिट पे सेल कर दिया और जो बचा उसको 18% प्रॉफिट पे सेल कर दिया। और ओवरऑल ऐसा करने पे आपको 14% का प्रॉफिट हो रहा है, तो प्रॉफिट पे मैंने एलिगेशन लगा दिया। तो आपका राइट आंसर आ रहा है 30 केजी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है a shopkeeper has 25 KG rice, some part of rice is sold at 10% profit and remaining part को कितने पे बेच रहा है, 5% लॉस पे। इससे पहले वाले क्वेश्चन में दोनों प्रॉफिट थे, तो लॉस है तो उसको मैं माइनस फाइव से डिनोट करूंगा, ठीक है। एलिगेशन में जो भी क्वांटिटी होती है सेम होती है। सपोज यहाँ पे प्रॉफिट अगर मैं ले रहा हूँ, सपोज मान लीजिए राइस के दो पार्ट, दो पार्ट में सेल कर रहा है ये, फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट जो राइस का है उस, उस पे सेल करने पे इसको 10% प्रॉफिट होता है, तो रिमेनिंग पार्ट जब ये सेल कर रहा है आपको क्या हो रहा है, 5% लॉस, या मैं कह सकता हूँ कि माइनस फाइव परसेंट, प्रॉफिट के टर्म्स में बात करूँ तो माइनस फाइव परसेंट होगा, ठीक है। और ओवरऑल इसको क्या हो रहा है, ओवरऑल इसको 7% का प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, 7। ओके, तो इस पे एलिगेशन लगा लीजिए। देखिए बड़ा कौन सा है, 10 और 7 में कौन सा बड़ा है, 10, तो 10 माइनस 7 करेंगे कितना आएगा, 3। 7 और माइनस फाइव में कौन सा बड़ा है, 7, 7 माइनस माइनस फाइव करेंगे कितना आ जाएगा, 12। 3 से काट दीजिए तो फोर इज टू वन का रेशियो आ गया फर्स्ट और second, second part of rice का। और इसमें पूछा क्या है आपसे, find quantity of rice which was sold at 10% profit, जिसको आपने 10% प्रॉफिट पे बेचा था। और टोटल राइस कितना दे रखा है आपको, 25 केजी। अगर मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि फर्स्ट टाइप ऑफ राइस इसने 4 केजी खरीदा, सेकंड टाइप ऑफ राइस को कितना खरीदना पड़ेगा, 1 केजी। यहाँ पे टोटल कितना दिया है, 25, तो एग्जैक्ट नहीं है। अगर मैं इसको यूनिट्स में मानता हूँ तो 5 यूनिट्स की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, 25 केजी के इक्वल। यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, 5 केजी। और आपको टेन, 10% प्रॉफिट पे आपने कितना राइस सेल किया वो निकालना है, 4 यूनिट्स है तो 4 यूनिट्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, 5 इंटू फोर के जी, ट्वेंटी के जी। तो आपने 20 के जी राइस 10% प्रॉफिट पे सेल किया, तो आपका राइट आंसर आ जाएगा that is B option, 20 KG. Okay, let's move on to next question. Simple question है ये सब। देखिए आ, इसमें आपको दे रखा है a shopkeeper has 100 KG rice, okay, some part of rice is sold at 14% profit, okay, and remaining part is sold at six percent, 6% loss. He loses 4% on the whole. इसमें ऑन द होल उसको लॉस हो रहा है। तो मान लेता हूं मैं फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट राइस का जो ये 14% प्रॉफिट पे सेल कर रहा है, ठीक है, और जो बचा उसको ये 6% लॉस पे सेल कर रहा है, तो यहाँ पे लिख देता हूँ माइनस सिक्स, और ओवरऑल इसको क्या हो रहा है, ओवरऑल इसको लॉस हो रहा है, तो इसको मैं लिख देता हूँ माइनस फोर। अब एलिगेशन लगा लेते हैं। देखिए 14 और माइनस फोर में कौन सा बड़ा है, 14। 14 माइनस माइनस फोर कितना होगा, एटीन। माइनस फोर और माइनस सिक्स में कौन सा बड़ा है? Minus four. Minus four minus of minus six कितना होगा? टू। तो रेशियो कितने का आ गया? वन इज टू नाइन का। और आपसे पूछा क्या है? आपसे पूछा है कि find the quantity of rice which was sold at six percent loss. ये पूछा है आपसे, इसकी क्वांटिटी कितनी दिख रही है आपको? नाइन यूनिट्स। और टोटल आपके पास कितना है? टेन यूनिट्स। टेन यूनिट्स और यहाँ पे क्वेश्चन में दे रखा है टोटल राइस कितना है आपके पास? हंड्रेड के जी राइस है। तो टेन यूनिट्स की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास? टेन यूनिट्स की वैल्यू आपके पास आ गई हंड्रेड के जी। यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी टेन के जी। नाइन यूनिट्स दे रखा है तो nine into ten K G that is ninety K G आपका आंसर हो जाएगा। So your right answer is D option ninety K G. Okay, let's move on. देखिए ये क्वेश्चन देखिए, इसमें आपको दे रखा है out of hundred K G sugar, out of hundred K G sugar a shopkeeper sells twenty K G, twenty K G sold at ten percent loss. Twenty K G को टेन परसेंट लॉस पे उसने सेल कर दिया। Some is sold at twenty percent profit and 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 remaining is sold at ten percent profit. और आपसे बोला क्या है नेक्स्ट लाइन में, on the whole profit is eight percent. आपको फाइंड क्या करना है, find quantity sold at twenty percent profit. अब देखिए इससे पहले जो भी हमने क्वेश्चंस करे सिमिलर थे इसके, लेकिन उसमें सिर्फ दो ही पार्ट थे। फर्स्ट पार्ट को मान लीजिए उसने कुछ परसेंट प्रॉफिट पे बेचा, सेकंड पार्ट को भी कुछ परसेंट प्रॉफिट पे बेचा और ओवरऑल उसको दे रखा था प्रॉफिट हो रहा है। तो पूछा था कि एक पार्ट जिसको एट परसेंट प्रॉफिट पे बेचा उसकी क्वांटिटी कितनी है। इसमें तीन पार्ट हैं। देखिए हंड्रेड के जी आपके पास राइस है, कितना राइस है आपके पास टोटल? हंड्रेड के जी, ठीक है। हंड्रेड के जी में से आपने ट्वेंटी के जी राइस ट्वेंटी के जी कितने पे बेच दिया? टेन परसेंट लॉस पे, ठीक है। बाकी कितना बचा? एट्टी के जी बचा। अगर मैं एज्यूम कर लेता हूं सपोज हंड्रेड राइस का price, cost price one rupee पर केजी है, तो हंड्रेड के जी राइस का कॉस्ट क्या आ जाएगा? रुपीज हंड्रेड पर केजी, यही होगा। और देखिए ट्वेंटी के जी राइस अगर आपने टेन परसेंट लॉस पे सेल कर दिया तो इस केस में ट्वेंटी के जी का कॉस्ट प्राइस क्या होगा? ट्वेंटी के जी का कॉस्ट प्राइस हो जाएगा आपके पास ट्वेंटी रुपीज। आप टेन परसेंट लॉस पे सेल कर रहे हैं तो यहाँ से, यहाँ से कितने प्राइस में आपने बेचा है इसको? ट्वेंटी इंटू नाइन बाई टेन करेंगे आप, टेन परसेंट लॉस कर रहे हैं तो, तो यहाँ से कितना आ जाएगा? रुपीज एटीन। तो पहला जो ट्वेंटी के जी राइस था आपने एटीन रुपीज में बेच दिया और ओवरऑल क्या हो रहा है आपको एट परसेंट का प्रॉफिट। आपने लिया कितने में था? हंड्रेड में। तो ओवरऑल जो आपका सेलिंग प्राइस आएगा, टोटल सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा?
हंड्रेड एट परसेंट आपको प्रॉफिट हो रहा है, हंड्रेड का एट परसेंट कितना होता है, hundred and eight. Total SP आपका कितना आ गया, हंड्रेड एंड एट, ठीक है। हंड्रेड एंड एट में से आपने ट्वेंटी के जी राइस टेन परसेंट लॉस पे कितने का बेचा, एटीन रुपीज का। अब कितना बचा, हंड्रेड एंड एट में से अगर आप एटीन हटा दें तो कितना बचा, नाइन्टी। अब जो दो बाकी जो बचे पार्ट, उन दोनों का सेलिंग प्राइस का सम कितना आना चाहिए, नाइन्टी रुपीज आना चाहिए। तो मैं एज्यूम कर लेता हूं सपोज कि एक्स के जी राइस को उसने, एक्स के जी राइस को उसने कितने में सेल किया, एक्स के जी राइस को उसने ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे सेल कर दिया, एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। एक्स के जी राइस का प्राइस कितना होगा, rupees x, cost price, twenty percent profit पे बेच रहा है तो वन ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्स होगा, किसके इक्वल होगा, x into six by five, ठीक है। जब ट्वेंटी के जी उसने सेल कर दिया, एक्स के जी सेल कर दिया, टोटल कितना है, हंड्रेड के जी, बचा कितना, eighty minus x K G rice. इसको वो कितने में सेल कर रहा है, टेन परसेंट प्रॉफिट पे। इसको अगर वो टेन परसेंट प्रॉफिट पे सेल कर रहा है, एट्टी माइनस एक्स के जी का प्राइस कितना होगा, एट्टी माइनस एक्स। और क्योंकि इसको टेन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है तो मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगा, इलेवन बाय टेन से। ओके, ये प्राइस क्या आ जाएगा, eighty minus x K G rice का, और इन दोनों का सम क्या होना चाहिए, this plus this should give you ninety. Okay, equate कर लेते हैं। देखिए six x plus five, six x by five plus eighty minus x into eleven by ten, it should give you ninety. Okay, अब देखिए ऑप्शंस थे, मैं पूरा सॉल्व नहीं करूंगा, ऑप्शंस पुट करके देख लीजिए जो मैच हो जाए, पूरा सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि टाइम हमें सेव करना है। अगर मैं ऑप्शन देखूं तो ऑप्शन में क्या है, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, पुट करते हैं। देखिए अगर मैं x इक्वल टू फाइव रखता हूँ, x इक्वल टू फाइव रखता हूँ तो ये क्या आया, सिक्स। यहाँ पे फाइव रख दोगे तो क्या आ जाएगा, सेवेंटी फाइव। देखिए फाइव रखूंगा तो seventy five into eleven by ten, यहाँ पे क्या आ गया, सिक्स प्लस दिस. आप देख सकते हैं क्लियरली ये क्या है, नेचुरल नंबर, ये एक नंबर है, ये भी नंबर है, ये पूरा पूरा नहीं कटेगा तो ये फाइव आंसर नहीं हो सकता मेरा। अगर मैं x इक्वल टू टेन रखता हूँ, x इक्वल टू टेन रखता हूँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, x इक्वल टू टेन रखता हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व, यहाँ पे टेन हटा दीजिए तो कितना आ जाएगा, seventy into eleven by ten, काटेंगे तो सेवेंटी सेवन प्लस ट्वेल्व, नाइन्टी के इक्वल आ रहा है, नहीं, x इक्वल टू टेन भी आंसर नहीं आ सकता। x इक्वल टू फिफ्टीन अगर मैं रखता हूं तो क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा एटीन, यहाँ पे क्या आ जाएगा sixty five into eleven by ten, ये भी पूरा पूरा नहीं कटेगा, कुछ फ्रैक्शन में आए, डेसिमल में आएगा तो फिफ्टीन भी आंसर नहीं हो सकता, तो मेरा राइट आंसर क्या आ जाएगा, x equal to twenty. Twenty आप रखते हैं, सेटिस्फाई करेगा। देखिए ट्वेंटी रखने पे ये क्या आ जाएगा, सिक्स इंटू फोर प्लस यहाँ पे क्या आ गया, Sixty into eleven by ten, आप देख सकते हैं सिक्सटी सिक्स प्लस ट्वेंटी फोर किसके इक्वल आ रहा है, नाइन्टी के इक्वल आ रहा है। तो ऐसे जब भी आपके पास इक्वेशन ऐसी फॉर्म हो तो यहाँ से पूरा एक्स नहीं निकालना है आपको, चार ऑप्शन जो है यहाँ तक हाफ मिडवे तक आप आ गए, अब ऑप्शन जो है उसको आप पुट करके देख लीजिए, ये चीज मेंटली कर सकते हैं आप, किसमें 90 के इक्वल आ रहा है तो x इक्वल टू ट्वेंटी आपका आंसर आ जाएगा। The part of rice which was sold at twenty percent profit is, is twenty K G, ठीक है। तो इस केस में आपका राइट आंसर हो जाएगा D option. The quantity of rice which was sold at twenty percent profit is twenty K G. Okay, let's move on to some other question. देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है a man purchases 150 pens at rupees 12 per pen, okay, out of which he sold 50 pens at 10% gain. 50 pens को उसने 10% गेन पे सेल कर दिया और आपसे पूछा क्या है, remaining pens, remaining pens should be sold at what percent profit or loss so that he earns a total profit of 15%. इसको भी आप एलिगेशन से कर सकते हैं। देखिए 50 पेन्स को ये कितने पे बेच रहा है, 10% गेन पे, ठीक है, बाकी कितने बचे 100 पेन्स को मैं एज्यूम कर लेता हूं एक्स परसेंट, एक्स परसेंट प्रॉफिट पे बेच रहा है। अगर एक्स नेगेटिव आया तो लॉस होगा, एक्स पॉजिटिव आया तो प्रॉफिट ही होगा, ठीक है। और ओवरऑल इसको क्या हो रहा है, ओवरऑल इसको 15% का, 15% का इसको ओवरऑल प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो और आप क्वांटिटी की बात करें, अगर रेशियो की बात करें, 10, ये जो पेन्स हैं 10 पेन सपोज जो इसने 10% गेन पे बेचे, कितने पेन्स है 50, और एक्स परसेंट प्रॉफिट पे इसने कितने पेन सेल करे 100। इन दोनों का रेशियो आप देख सकते हैं कितना आ रहा है, one is to two, one is to two. और देखिए एलिगेशन में हम करते क्या थे, एलिगेशन में हम क्या करते थे, इन दोनों का डिफरेंस लेते थे, वही आता था इसके इक्वल। तो इस केस में आप देख सकते हैं 15 माइनस 10 कितना आ रहा है, 5। तो ये जो 2 यूनिट्स है ये किसके इक्वल आएगा आपका, 2 यूनिट्स ही 5 के इक्वल आएगा, ठीक है। तो 1 यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, five by two, one unit की वैल्यू आ जाएगी फाइव बाई टू। और ये एक्स कैसे आता था, इसमें से आप इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तब ये आ जाएगा, नहीं इस इन दोनों को ऐड करेंगे, सॉरी 15, 15 में से 10 सब्ट्रैक्ट कर दिया आपने, क्या आया, 5 आया, 2 यूनिट्स 5 के इक्वल होगा। और इन दोनों को अगर आप ऐड कर देंगे तो आ जाएगा x। तो x आपका कितना आ जाएगा, x आ जाएगा आपका 15 प्लस two point five that is equal to seventeen point five. देख सकते हैं एक्स पॉजिटिव आया तो क्या होगा आपको प्रॉफिट। तो रिमेनिंग पेन्स अगर आप seventeen point seventeen point five percent profit पे सेल करते हैं then you will have a overall profit of fifteen percent. तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन 17.5% प्रॉफिट। एक बार फिर से देख लीजिए, देखिए 15 माइनस 10 करा मैंने, क्या आया 5। तो यहाँ पे क्या है रेशियो वन इज टू टू का, तो ये 2 यूनिट्स 5 के इक्वल है, 1 यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी फाइव बाई टू। अब देखिए इन दोनों में क्या बढ़ा था, 15 बढ़ा था, 15 बढ़ा था, तो इसमें क्या होगा x 15 से बड़ा होगा, तो x माइनस फिफ्टीन करने पे 2.5 आएगा, तो वही मैंने किया, x को 15 प्लस 2.5 लिख दिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें आपको दे रखा है a man purchases 500 pens, 500 pens at 20 rupees per pen, out of which he sold 100 pens at 15% profit. Remaining pen should be sold at what percent profit so that he earns a total profit of 20%. इसको भी वैसे ही कर सकते हैं आप। देखिए आपके पास 100 पेन ये कितने पे सेल कर रहा है, 15% प्रॉफिट पे, 15%, और बाकी कितने बचे, बाकी बचे आपके पास 400 पेन्स। 400 पेन्स को मैं एज्यूम कर लेता हूं he is selling at X percent profit, और ओवरऑल इसको क्या हो रहा है, ओवरऑल इसको 20% का प्रॉफिट हो रहा है। तो अब एलिगेशन लगा लेते हैं, ट्वेंटी माइनस फिफ-, ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन करेंगे। अच्छा पेन्स का रेशियो क्या है, वन इज टू फोर का रेशियो हो जाएगा, वन इज टू फोर का। यहाँ पे अगर आप एलिगेशन लगाएंगे अब तो ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन करूंगा, कितना आएगा 5। तो 4 यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 5। एक यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, five by four, five by four. यहाँ पे आप देख सकते हैं 20 बड़ा था तो एक्स क्या आ जाएगा, twenty plus five by four, twenty one point two five आपका आंसर आ जाएगा। तो बाकी जो 400 पेन्स बचे अगर वो इसको 21.25% प्रॉफिट पे सेल करे तब इसको ओवरऑल 20% का प्रॉफिट होगा। So right answer would be 21.25%। Okay, let's move on to some other question. देखिए a man purchases 200 pens at fifteen, at 15 rupees per pen, out of which he sold 75 pens को वो 5% लॉस पे बेचता है। आपसे पूछा क्या है, remaining pens should be sold at what percent profit so that he gains 10% on the whole. 75 pence को वो कितने पे बेच रहा है, 5% लॉस पे। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया माइनस फाइव, बचा कितना, बचा आपका 125 पेंस। 125 पेंस को सपोज मान लेता हूं मैं एक्स परसेंट प्रॉफिट पे सेल कर रहा है वो, और ओवरऑल उसको क्या हो रहा है, 10% प्रॉफिट हो रहा है। यहाँ पे लिख देता हूं मैं 10। ओके, अगर आप अब एलिगेशन लगाएं अच्छा, इन दोनों का रेशियो कितना है? 25 से अगर काट दूं तो थ्री इज टू फाइव, तो यहाँ पे कितना रेशियो आना चाहिए? थ्री इज टू फाइव का रेशियो आना चाहिए। अब एलिगेशन लगा लीजिए, देखिए 10 और माइनस फाइव में क्या बड़ा है? 10। 10 में से माइनस फाइव अगर मैं सब्ट्रैक्ट करता हूँ कितना आएगा? 15। तो ये जो 5 यूनिट्स है ये किसके इक्वल है? 15 के इक्वल। तो 3 यूनिट्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 1 यूनिट की वैल्यू 3, 5 3 ज़ा 15, तो 3 यूनिट्स की वैल्यू आ जाएगी 9। ओके, इन दोनों में क्या बढ़ा था? 10, तो x क्या आ जाएगा? 10 प्लस 9 19। तो बाकी जो पेन्स बचे 125 पेन्स, अगर ये 19% प्रॉफिट पे सेल कर रहा है तब इसको ओवरऑल 10% का गेन होगा। Okay, so right answer is C option, 19% profit. Let's see some more question. देखिए इसमें आपको दे रखा है 150 pens are bought at rupees 2 per pen, 150 pens are bought at rupees 2 per pen, 20% pens are sold at 5% profit. Okay, और फर्दर आपको दे रखा है 1/4 of the remaining pens are sold at 25% profit. Find at what profit percent remaining pens should be sold to gain 12% on the total. ठीक है, अब देखिए इस क्वेश्चन में और इससे पहले हमने जितने भी क्वेश्चंस डिस्कस करे हैं तो सिमिलर, इसमें और बाकी सब क्वेश्चंस में क्या डिफरेंस है? इस क्वेश्चन में पार्ट्स ज्यादा हैं। इससे पहले जो हमने क्वेश्चंस डिस्कस करे उसमें सपोज आपको राइस दे रखा था, some part of rice was sold at 18% profit and remaining was sold at 14% profit, और ओवरऑल सपोज आपको दे रखा है 15% प्रॉफिट। उसमें दो ही पार्ट थे, इसमें दो से ज्यादा पार्ट है। जब दो से ज्यादा पार्ट हो जाते हैं तो एलिगेशन से मत कीजिए, इसको पार्ट्स को आप डिवाइड कर लीजिए। सपोज इस केस में आपको टोटल कितना दे रखा है, आपको 150 पेन्स थे। देखिए 150 पेन्स का 20% पेन आपने कितने में बेचा? 5% प्रॉफिट पे। 20% 150 का, 20% का अगर मैं फ्रैक्शन लेता हूं कितना आएगा? 1/5। 1/5 पार्ट आपने कितने में बेचा? 5% प्रॉफिट पे। इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं 5% प्रॉफिट। ठीक है, फिर क्या बचा? 1/4 of the remaining pens. अगर 1/5 पार्ट आपने 5% प्रॉफिट पे सेल कर दिया, आपके पास क्या बचा? आपके पास बचा 4/5, और इस 4/5 का आपने 1/4, 1/4 कितने परसेंट प्रॉफिट पे आप सेल कर रहे हैं? You are selling that at 25% profit. ठीक है, वन बाई फाइव यहाँ पे फोर फोर काट दीजिए, ये भी वन बाई फाइव बचा, और बाकी कितना बचा, one by five, one by five, अब कितना बचा, थ्री बाई फाइव। ये थ्री बाई फाइव पार्ट सपोज मैं एज्यूम कर लेता हूं कि आप एक्स परसेंट प्रॉफिट पे सेल कर रहे हैं, you are selling this at X percent profit, okay. और ओवरऑल आपको क्या हो रहा है, ट्वेल्व परसेंट प्रॉफिट, इसी के इक्वल होगा। देखिए ये था आपके पास क्या था, ये फर्स्ट पार्ट था, फर्स्ट पार्ट सेल करने पे आपको इतना प्रॉफिट हो रहा है टोटल, सेकंड पार्ट में आपको इतना प्रॉफिट हो रहा है, और थर्ड पार्ट जब आप सेल कर रहे हैं then you are having this much profit, और टोटल प्रॉफिट आपको कितना दे रखा है, ट्वेल्व परसेंट। तो जस्ट मैंने क्या किया, इंडिविजुअल जो पार्ट्स थे उनमें प्रॉफिट जितना हो रहा था उन सबको सम कर दिया, टोटल प्रॉफिट आपको ट्वेल्व के इक्विवेलेंट दे रखा है। जस्ट इससे निकाल लीजिए एक्स कितना आएगा। देखिए यहाँ से अगर मैं फाइव से काटता हूँ तो ये वन परसेंट, इसको फाइव से काट देंगे तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, वन प्लस फाइव सिक्स आ जाएगा, और यहाँ पे ट्वेल्व है तो three by five into x equal to six आ जाएगा। यहाँ से अगर आप काटेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स, एक्स आपका क्या आ गया, टेन परसेंट, ओके। तो बाकी जो रिमेनिंग है उसको अगर आप टेन परसेंट प्रॉफिट पे सेल करते हैं तो आपको ओवरऑल ट्वेल्व परसेंट का गेन होगा। So your right answer is B option ten percent. देखिए इसमें मैंने क्या किया, इस क्वेश्चन में पेन्स थे, पेन्स के दो से ज्यादा पार्ट में आप सेल कर रहे हैं, तीन पार्ट में सेल कर रहे हैं, तीन या चार पार्ट में जब भी आप सेल करें तो इसको पार्ट्स का रेशियो ले लीजिए, पार्ट्स का रेशियो ले लीजिए, एग्जैक्ट नंबर भी नहीं कह रहा मैं, पार्ट्स का रेशियो ले लीजिए। देखिए वन बाय फिफ्थ पार्ट आपने फाइव परसेंट प्रॉफिट पे सेल किया, फर्स्ट पार्ट जब आप सेल कर रहे हैं तो आपको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, टोटल एक परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। वन बाय फिफ्थ पार्ट पे आपको पांच परसेंट का प्रॉफिट हो रहा था टोटल, तो टोटल प्रॉफिट आपको फर्स्ट पार्ट जब आप सेल कर रहे हैं पेन्स का, जितने भी नंबर ऑफ पेन्स होंगे इसमें टोटल आपको वन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। सेकंड पार्ट जब आप सेल कर रहे हैं उसमें टोटल आपको फाइव परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, ओवरऑल आपको ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। तो थर्ड पार्ट जब आप सेल करेंगे उसमें आपको कितने का प्रॉफिट होना चाहिए, सिक्स परसेंट का। जस्ट मैंने प्रॉफिट इक्वल कर दिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें आपको दे रखा है a land cost eighteen thousand rupees, two third of it is sold at six percent profit and rest is sold at three percent loss. देखिए इसमें लैंड के कितने पार्ट हो रहे हैं, दो ही पार्ट हो रहे हैं, तो इसको एलिगेशन से कर लीजिए, इजी हो जाएगा। देखिए एक पार्ट लैंड का सिक्स परसेंट प्रॉफिट पे आप सेल कर रहे हैं, सिक्स परसेंट प्रॉफिट, और दूसरा पार्ट बाकी जो बच गया उसको आप कितने पे सेल कर रहे हैं, थ्री परसेंट लॉस पे, और ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस कितना हो रहा है रुपीज में, ये आपको क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है। और सिक्स परसेंट प्रॉफिट पे जो आप लैंड सेल कर रहे हैं उसका कितना पार्ट सेल कर रहे हैं, टू बाय थर्ड।
टू बाई थर्ड, ठीक है। और रिमेनिंग कितना बचेगा, रिमेनिंग आपके पास बचा क्या, वन बाय थर्ड। अगर मैं इसका रेशियो लूं कितना आ जाएगा, थ्री थ्री काट दीजिए, टू इज टू वन का रेशियो आ गया, ठीक है। और इसमें आपसे क्या बोला है, फाइंड द ओवरऑल प्रॉफिट और लॉस इन रुपीज, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं एज्यूम कर लेता हूँ लैंड का प्राइस, आप, आप टोटल लैंड को, सपोज लैंड का प्राइस आप एक्स में आप सेल कर रहे हैं, सपोज आपने एक्स रुपीज में आपने लैंड सेल कर दी, ठीक है। तो इस केस में, इस केस में आप देख सकते हैं ये एक्स आप डायरेक्टली भी निकाल सकते हैं, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, देखिए six into two twelve minus three into one by total कितना है आपका, थ्री पार्ट्स है, बाय थ्री, ये आ जाएगा एक्स आपका। एक्स कितना आ गया, यहाँ से करेंगे तो आप twelve minus three nine, three x nine के इक्वल आ गया, एक्स आ गया आपका थ्री के इक्वल। यहाँ पे अगर आप एक्स थ्री रखते हैं तो सिक्स माइनस थ्री कितना आ जाएगा, थ्री, और यहाँ पे थ्री प्लस थ्री सिक्स इक्वलेंट आ रहा है आपका, ठीक है। या तो आप एक्स ऐसे निकाल लीजिए या फिर इसमें एलिगेशन लगा के भी आप निकाल सकते थे। देखिए यहाँ पे टू प्लस कितने पार्ट हैं टोटल, थ्री पार्ट है। ये जो थ्री पार्ट्स हैं यही इक्वल किसके होंगे, सिक्स प्लस थ्री के, six minus of minus three. देखिए यहाँ पे जो इन दोनों पार्ट्स का जो सम आएगा, जो रेशियो दे रखा है आपको टू इज टू वन का रेशियो है इसमें, ये जो रेशियो है आपको टू इज टू वन का दे रखा है, तो टोटल कितने हैं, तीन पार्ट्स, तीन पार्ट्स, तीन पार्ट्स हैं। और जो आपको प्रॉफिट और लॉस का रेशियो दिख रहा है six is to minus three का दिख रहा है। अगर सिक्स में से इसमें से आप ये सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा, डिफरेंस होगा उसी रेशियो में आप, आप डिवाइड करेंगे इसको, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस क्या आ जाएगा, six minus minus three equal to three, ठीक है। तो यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू आप निकाल सकते हैं, नाइन के थ्री के इक्वल आएगा, वन यूनिट थ्री के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। तो ये वन की जगह अगर आप थ्री रखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिक्स में से क्या सब्ट्रैक्ट करूंगा, थ्री आएगा, तो एक्स इक्वल टू थ्री आ जाएगा, ठीक है। या तो आप डायरेक्टली ऐसे निकाल लीजिए, या फिर जब भी आपको रेशियो दिया हो और आपको स्टार्टिंग में पता हो प्रॉफिट या लॉस, और आपको, आपको इन दोनों को जब मिक्स करने पे जो प्राइस या लॉस या प्रॉफिट आपको निकालना है, सेलिंग प्राइस निकालना है, तो इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो इन दोनों के सम के इक्वल होगा। यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू निकाल लीजिए, फिर एक्स निकाल लीजिए, या तो आप ऐसे निकाल लीजिए, ठीक है। और इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है आपको, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि फाइंड द ओवरऑल प्रॉफिट और लॉस इन रुपीज। तो एक्स इक्वल टू थ्री आ रहा है, तो थ्री क्या आ रहा है, three percent, three percent profit, थ्री परसेंट प्रॉफिट हो रहा है आपको लैंड सेल करने पे। तो लैंड का कॉस्ट कितना था? एटीन थाउजेंड। एटीन थाउजेंड का थ्री परसेंट अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो कितना आ जाएगा? एटीन थाउजेंड का वन परसेंट होगा वन एटी के इक्वल, इंटू थ्री कर दूंगा तो कितना आ जाएगा? फाइव फोर्टी, फाइव फोर्टी रुपीज। तो ओवरऑल प्रॉफिट कितना आ जाएगा? रुपीज फाइव फोर्टी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा D option, D option rupees five four zero. Okay, let's move on to some other question. देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है a man purchase thirty six apples for rupees three one zero. Okay, one third of the apples are sold at fifteen percent profit. One third को इसने कितने पे बेच दिया? फिफ्टीन परसेंट प्रॉफिट पे। इसके बाद one fourth of the apples are sold at twenty percent profit. One fourth को ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे सेल कर दिया, बाकी कितना बचा? Find the total profit earn and rest at twenty four percent profit. Rest को इसने ट्वेंटी फोर परसेंट प्रॉफिट पे बेच दिया। वन बाई थर्ड हटा लीजिए, वन बाई फोर्थ हटा लीजिए, कितना बचा आपके पास? बचेगा five by twelve part. Five by twelve part को इसने ट्वेंटी फोर परसेंट प्रॉफिट पे बेच दिया। और आपसे पूछा क्या है? Find the total profit earn. तो टोटल प्रॉफिट क्या आ जाएगा आप देख सकते हैं, टोटल प्रॉफिट कितना आ जाएगा? फर्स्ट पार्ट जब ये सेल करता है तो कितने का प्रॉफिट होता है? फाइव परसेंट का। सेकेंड पार्ट पे इसको फाइव परसेंट का प्रॉफिट होता है। थर्ड पार्ट पे इसको कितने का प्रॉफिट हो रहा है? टेन परसेंट का। तो ओवरऑल प्रॉफिट इसका कितना आ जाएगा? आप देख सकते हैं twenty percent profit. Okay, so right answer would be find the total profit earned. तो आपका जो राइट आंसर होगा ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट होगा, ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट हो रहा है। अगर मैं इसको रुपीज में लिखूं, अमाउंट ऑफ प्रॉफिट अगर मुझे बताना हो तो थ्री हंड्रेड टेन का, थ्री हंड्रेड टेन का, थ्री हंड्रेड टेन का ट्वेंटी परसेंट कितना होगा? थर्टी वन होता है इसका टेन परसेंट। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी परसेंट कितना आ जाएगा? थर्टी वन इंटू टू, तो आपका राइट, आपका राइट आंसर हो जाएगा sixty two rupees sixty two. Okay, so right answer would be A option rupees sixty two. Okay, इसमें आपको दे रखा है James buys some articles at rupees fifty four hundred. Okay, आगे क्या दे रखा है आपको? He sells two by third part at five percent profit, then find at how much percent profit he should sell remaining articles to earn thirteen percent profit overall. Okay, अब देखिए इसको आप चाहे तो एलिगेशन से कर लीजिए या पार्ट्स का, दोनों पार्ट्स का सेपरेट प्रॉफिट निकाल के जो नेट प्रॉफिट हो रहा है उससे इक्वेट करके भी कर सकते हैं, दोनों में आंसर सेम है। देखते हैं एलिगेशन से करते हैं। देखिए अगर मैं दो पार्ट में ब्रेक कर दूं इसको, तो पहला पार्ट, पहले पार्ट, फर्स्ट पार्ट इसमें दे रखा है टू बाई थ्री, तो सेकंड वाला जो पार्ट होगा आपका, अगर मान लीजिए टोटल पार्ट्स आपके पास थ्री हैं, तो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट का रेशियो जो होगा टू इज टू वन का होगा, ठीक है। और फर्स्ट पार्ट सेल करने पे इसको कितने परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है? He is having five percent profit. यहाँ पे परसेंट मत लिखिए क्योंकि ये कट ही जाएगा।
क्योंकि डिफरेंस लेंगे आप तो सेम ही आएगा आप 5, और ओवरऑल इसको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, 13% का, ठीक है। मान लेता हूँ सेकंड जब ये सेल कर रहा है तब इसको, तब इसको सपोज एक्स परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। इस केस में क्या कह सकता हूं मैं, 13 माइनस 5 कितना आया, 8। आप देखें 5 और 13 में क्या बड़ा है, 13। 13 में अगर मैं 5 सब्ट्रैक्ट करता हूं तो क्या आता है मेरे पास, 8। तो 1 यूनिट की वैल्यू, 1 यूनिट की वैल्यू इस केस में क्या होगी, 8 के इक्वल। तो 2 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 इंटू एट सिक्सटीन, और ये एक्स क्या आएगा आपका, 13 प्लस 16, एक्स हो जाएगा आपका 29। ओके, तो सेकेंड पार्ट को अगर ये जेम्स ट्वेंटी, सॉरी, 29% प्रॉफिट पे सेल करता है तब इसको ओवरऑल 13% का प्रॉफिट होगा। आंसर देख लेते हैं, 29, यस बी ऑप्शन। इसको आप देखिए दो पार्ट्स में इसने, इसने दो पार्ट्स में आर्टिकल्स को सेल करा। फर्स्ट पार्ट पे जितना प्रॉफिट है प्रॉफिट इसको मिला, सेकंड पार्ट पे जितना प्रॉफिट मिला, उन दोनों को अगर आप सम कर दें तो नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट आपको दे रखा है कितना, 13%, उससे भी कर सकते थे, आंसर सेम आता। देखिए सपोज आप टू बाय थर्ड पार्ट को ये कितने, कितने परसेंट प्रॉफिट पे सेल कर रहा है, 5% प्रॉफिट पे, two by three into five plus बचा कितना, वन बाय थर्ड पार्ट को मान लीजिए एक्स परसेंट प्रॉफिट पे ये सेल कर रहा है। ओवरऑल प्रॉफिट इसको कितना हो रहा है, 13%, यहाँ पे लिखता हूं मैं 13। फर्स्ट पार्ट से जो प्रॉफिट होगा और जो सेकंड पार्ट से प्रॉफिट होगा, अगर मैं दोनों का सम कर दूं यही टोटल प्रॉफिट के इक्वल होगा, जो कि हमने करा। देखिए इधर से भी आ जाएगा आपका, यहाँ से क्या आएगा, 3 से अगर आप मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 39, यहाँ पे आ जाएगा 10 प्लस एक्स, तो आप देख सकते हैं एक्स आपका क्या आया, 29। या तो आप एलिगेशन से कर लीजिए या फिर टोटल प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट को इक्वेट कर लीजिए, दोनों केस में आंसर सेम आएगा। जो आपको अच्छा लगे वो मेथड आप फॉलो कर सकते हैं। Okay, let's move on to other question. आइए देखते हैं ये क्वेश्चन प्रॉफिट लॉस का। देखिए इसमें आपको दे रखा है two third of a consignment was sold at a profit of 5%, okay, and remainder at a loss of 2%। और आगे क्या दे रखा है, फर्दर आपको दे रखा है if the total profit was rupees 400, the value of the consignment in rupees was. इसमें, इस क्वेश्चन में और इससे पहले जो हमने जितने भी क्वेश्चंस करे इसके सिमिलर, इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है। इस क्वेश्चन में जो आपको प्रॉफिट दे रखा है परसेंटेज में नहीं, प्रॉफिट का अमाउंट दे रखा है। इससे पहले जो आपने क्वेश्चंस किए थे उसमें आपको 400 की जगह 10% या 12% दिया था, ठीक है। तो कोई बात नहीं, देखिए इसको आप कैसे भी कर सकते हैं, या तो आप प्रॉफिट, प्रॉफिट दोनों, दोनों केस में प्रॉफिट दोनों पार्ट्स का जो भी है उसको इक्वेट करके भी कर सकते हैं, या आप, या आप एलिगेशन से करिए। एलिगेशन से करके, करके देखते हैं। देखिए मान लेता हूँ कंसाइनमेंट का जो फर्स्ट पार्ट है उसको आप कितने में सेल कर रहे हैं, 5% प्रॉफिट, यहाँ पे 5 लिख दिया मैंने, और and the remainder at a loss of two percent. Second part आप टू परसेंट के लॉस पे सेल कर रहे हैं। मैं मान लेता हूं कि ओवरऑल आपको एक्स परसेंट का क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। ओके, ठीक है। और इन दोनों का रेशियो क्या है, फर्स्ट और सेकंड पार्ट का। फर्स्ट पार्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे टू थर्ड है। अगर फर्स्ट पार्ट टू थर्ड होगा तो सेकंड पार्ट वन बाय थर्ड होगा। तो इन दोनों का रेशियो फर्स्ट और सेकंड पार्ट का टू इज टू वन का रेशियो आ गया। ठीक है, अब देखिए इसके बाद क्या करते हैं, देखिए ये जो नीचे रेशियो आया इन दोनों का सम अगर आप करेंगे तो इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल होगा। देखिए टू प्लस वन, तीन यूनिट की वैल्यू किसके इक्वल होगी, इन दोनों के डिफरेंस के equal, five minus minus two. Okay, यहां से क्या आ जाएगा, देखिए थ्री यूनिट की वैल्यू आपके पास आ जाएगी सेवन के इक्वल। यहां से वन यूनिट की वैल्यू आ गई आपके पास सेवन बाय थ्री। ठीक है, तो ये जो वन है ये सेवन बाय थ्री के इक्वल होगा। ठीक है, और यहाँ पे फाइव था, यहाँ पे क्या है, एक्स है। अगर आप अगर आप फाइव में से एक्स सब्ट्रैक्ट करते हैं तो कितना आना चाहिए आपके पास, then you should get seven by three. ठीक है, देखिए इस केस में आपके मन में चल रहा होगा कि फाइव में से एक्स ही आप क्यों सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। देखिए आप you could have subtracted five from x also. Okay, देखिए क्योंकि यहाँ पे क्या है, माइनस टू, माइनस टू है। अगर मान लेता हूं मैं इस केस में प्रॉफिट है, प्रॉफिट है तो एक्स जो है आपका पॉजिटिव ही होगा, पॉजिटिव ही होगा। अगर आप इस केस में मान लीजिए एक्स में से फाइव सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये वाला जो बचा जब इसके नीचे लिखोगे आप, अगर आपने x में से फाइव सब्ट्रैक्ट किया तो ये बड़ा होगा। इस केस में माइनस टू जो है x से माइनस टू एक्स से छोटा है इस वजह से। ठीक है, तो आपका x क्या आ जाएगा, five minus seven by three कितना आया, eight by three. X eight by three के इक्वल आ गया। एट बाई थ्री क्या, eight by three percentage, eight by three percent of what, जो भी कंसाइनमेंट की आपकी वैल्यू थी। Okay, eight by three three percent की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, रुपीज फोर हंड्रेड। इतना प्रॉफिट हुआ आपको ओवरऑल सेल करने पे, एट बाई थ्री परसेंट आपको प्रॉफिट हुआ, इसकी वैल्यू किस, किसके इक्वल है, फोर हंड्रेड के। और हंड्रेड परसेंट ऑफ अगर प्रॉफिट में हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट किसके इक्वल होता है, कंसाइनमेंट की वैल्यू के इक्वल। यहाँ से आप निकाल सकते हैं एट फिफ्टी आ जाएगा और थ्री से अगर आप मल्टीप्लाई करें तो वन परसेंट किसके इक्वल होगा, fifty into three rupees, rupees one fifty के, तो हंड्रेड परसेंट किसके इक्वल आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट किसके इक्वल आएगा, वन फिफ्टी इंटू हंड्रेड, कितना आ गया आपके पास, फिफ्टीन थाउजेंड। तो कंसाइनमेंट की वैल्यू कितनी होगी, fifteen thousand. So A option is the correct answer. Okay.